नमस्कार दोस्तों, 8 क्लास एनसीईआरटी geography का यह पहला चैप्टर है रिसोर्सेज। हम लोगों ने समझा था रिसोर्सेज किसको कहते हैं। रिसोर्सेज का टाइप भी हमने देखा था, नेचुरल रिसोर्सेज, मैनमेड रिसोर्सेज और ह्यूमन रिसोर्सेज। ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज को हम प्राकृतिक जो है sansadhan कहते हैं और मैनमेड को मानव निर्मित sansadhan, और मानव खुद क्या है, एक sansadhan है। तो नेचुरल रिसोर्सेज का हम बहुत सारा क्लासिफिकेशन भी समझे थे कि उसको कैसे वर्गीकृत किया गया है। अब हम मैनमेड रिसोर्सेज को समझते हैं। मैनमेड यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज में क्या करता है इंसान, थोड़ा बहुत बदलाव करके यानी कि उसके फॉर्म में थोड़ा सा चेंज करके क्या करता है, मैनमेड रिसोर्सेज में परिवर्तित कर देता है। ठीक है, तो सबसे बड़ा रिसोर्सेज कौन हुआ, तो मानव हुआ। क्यों कि यही तो सब कर रहा है। ये क्या करता है, नेचुरल रिसोर्सेज में क्या करता है, थोड़ा बहुत चेंज करके क्या करता है, मैनमेड रिसोर्सेज बना लेता है। तो समझे कि मैनमेड रिसोर्सेज क्या है। तो कहने का अर्थ सनलाइट से क्या है, एनर्जी जो है आ रहा है, तो वो क्या करता है, या आपको विंड एनर्जी ही लीजिए, विंड को ही लीजिए, तो ये क्या करता है कि अपना टेक्नोलॉजी लगा करके, अपना तकनीक यानी कि अपने ज्ञान कौशल से क्या करता है, वो चेंज कर लेता है। किसमें, मैनमेड में। वो क्या करता है, इसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, यानी कि कहने का अर्थ क्या है कि विद्युत क्या करता है, पैदा करता है। जिससे देखते हैं आज घर में जो है, हर घर में आज जो है विद्युत जो है पहुंच गया है। ठीक है, इलेक्ट्रिक जो है हर जगह है। तो कहने का अर्थ क्या है, ये इंसानों के द्वारा तो किया गया है। इंसान एक से एक अद्भुत काम करता है। क्या करता है, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे जैसे पत्थर है, पहाड़ से जैसे पहाड़ है और उस उसका टुकड़ा जो है पत्थर है, और पत्थर को क्या करता है, वो क्या करता है, मशीन के द्वारा या कैसे भी टेक्नोलॉजी लगा करके इसको क्या करता है, ब्रेक करता है, और ब्रेक करके क्या करता है, छोटा छोटा टुकड़ा करता है, जिसको हम लोग साधारण भाषा में गिट्टी बोलते हैं। और उससे क्या करता है, बिल्डिंग्स का निर्माण करता है, रोड का निर्माण करता है, ब्रिज बनाता है तरह तरह का। तो वो क्या करता है, नेचुरल रिसोर्सेज को क्या करता है, मैनमेड रिसोर्सेज में चेंज करता है। तो आप समझ रहे हैं, जैसे आयरन ओर, अगर आयरन ओर यानी कि लौह अयस्क जो है, आयरन ओर लौह अयस्क क्या होता, तब तक sansadhan नहीं बन पाता जब तक इंसान क्या है, अपने तकनीक से, अपने बुद्धि से, साधारण भाषा में समझिए कि अपने बुद्धि का इस्तेमाल करके वो मैनमेड रिसोर्सेज में नहीं चेंज, यानी कि क्या करता है, आयरन ओर से क्या करता है, आयरन को अलग करता है, एक्सट्रैक्ट करता है, जिससे क्या करता है कि वो मैनमेड रिसोर्सेज जो है तरह तरह के कुल्हाड़ी बनाता है, तरह तरह के औजार बनाता है। तो सबसे बड़ा हम ये समझाना चाह रहे हैं कि मैं ह्यूमन क्या है, एक बहुत बड़ा रिसोर्सेज है। चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए मैनमेड रिसोर्सेज को थोड़ा सा देखिए क्या है। Sometimes natural substances become Resources only when their original form has been change. देखिए क्या होता है कि कभी-कभी क्या है कि नेचुरल सब्सटेंस यानी कि प्राकृतिक पदार्थ जो है उसमें अगर इंसान क्या करे, अगर उसके ओरिजिनल, ओरिजिनल फॉर्म को अगर चेंज नहीं करेगा तो वो क्या होगा, मैनमेड रिसोर्सेज नहीं हो पाएगा, या वो तो बहुत सारा चीज है कि जो रिसोर्सेज ही नहीं हो पाएगा। जैसे आयरन ओर है, ठीक है, iron ore was not a resources until people learn to extract iron from it. कहने का अर्थ क्या है कि आयरन ओर से अगर आयरन अलग नहीं किया गया रहता तो क्या होता, आयरन ओर क्या होता कि एक संसाधन नहीं बन पाता, ठीक है। तो ये क्या करता है इंसान, इसको क्या करता है, अलग करता है। People use meant, natural resources to make building. देखिए अब उस आयरन ओर से क्या करता है कि आयरन ओर से आयरन अलग करके निकालता है, छड़ बना देता है, ठीक है। और वो देखते हैं कि बिल्डिंग बना, बिल्डिंग बना दिया, या पत्थर से बिल्डिंग बना, ब्रिज बना, रोड बना, मशीन भी क्या करता है इंसान जो है लोहा या बहुत सारा जो है करता है, व्हीकल का, तरह तरह का व्हीकल का निर्माण करता है, ठीक है। Which are known as a as human made resources. तो उसको क्या कहते हैं कि मानव निर्मित संसाधन हम कहते हैं। तो मानव ये करता कैसे है, एक तो technology is also a human made resources. क्या करता है अपने, जैसे टेक्नोलॉजी, जैसे मान लेते हैं कि अपने टेक्नोलॉजी से क्या करता है, अपने तकनीक को विकसित किया, मशीन बना दिया, उस मशीन से क्या करता है, पत्थर फोड़ देता है, पत्थर को फोड़ करके क्या किया, गिट्टी बना दिया, और उस गिट्टी से क्या करते हैं हम लोग जो है बिल्डिंग, ब्रिज ये सब बनाते हैं। तो मैनमेड रिसोर्सेज आप समझे होंगे। अब ह्यूमन के बारे में समझिए कि ह्यूमन, ह्यूमन रिसोर्सेज कैसे है, मानव एक संसाधन कैसे है। तो वो people can make the best use of nature. क्या करता है पीपल, माने लोग क्या करते हैं, can make the best use of nature, यानी कि नेचर का यूज अच्छा तरीके से कैसे नेचर का यूज करेगा। सो देखिए, to create more resources when they have the knowledge, skill, the technology to do so. कहने का अर्थ क्या है कि नेचर, नेचर में जैसे नेचुरल रिसोर्सेज को ही लीजिए, तो इंसान कैसे जो है उसके फॉर्म में चेंज करेगा, उसके फॉर्म को कैसे चेंज करेगा, तो वो अपने नॉलेज के बदौलत यानी कि अपने ज्ञान के बदौलत, अपने स्किल यानी कि कौशल के बदौलत, ठीक है। और टेक्नोलॉजी, अगर टेक्नोलॉजी नहीं हो तो संभव ही नहीं है। यानी कि इंसान को क्या क्या चाहिए, सबसे पहले आपको क्या, आपको ज्ञानवान होना यानी कि आपको नॉलेज चाहिए, किसी भी चीज़ के लिए क्या है आपको नॉलेज चाहिए, एक किताबी नॉलेज ही नहीं, आपको ज्ञान होना चाहिए, जैसे तकनीकी ज्ञान भी है तो आप। और दूसरा क्या है, स्किल डेवलप। जैसे मान लेते हैं कि आप दर्जी का काम सीख लिए, आप मोची का काम सीख लिए, तो क्या है अपना स्किल डेवलप करके आप क्या करते हैं, गुजर बसर बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, ठीक है। और अपने तकनीक को लगा करके क्या करता है मानव, क्या करता है, बहुत ही अच्छा कर पाता है और रिसोर्सेज का बेहतर यूज कर पाता है। तो इंसान को सबसे पहले क्या चाहिए, एक तो आपको एजुकेशन चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या चाहिए आपको, उसका अगर अच्छा हेल्थ नहीं है तो वो अच्छा से काम नहीं कर पाएगा। तो उसको दूसरा क्या चाहिए, उसका हेल्थ बहुत अच्छा होना चाहिए, तब तो कुछ कर पाएगा। आपका टेक्नोलॉजी बहुत ही होना चाहिए, यानी कि ज्ञान जो है तकनीकी ज्ञान, या आपको टेक्नोलॉजी मतलब हो गया क्या, प्रौद्योगिकी, एक मूल्यवान व्यक्ति बन जाता है, यानी कि वैल्यूएबल पर्सन बन जाता है। कैसे, अपने एजुकेशन के बदौलत, अगर अच्छा हेल्थ है और उसके पास टेक्नोलॉजी है। किसी भी काम में ये अगर एक भी है तो आपका काम जो है चल सकता है। अगर इस तीनों में से तीनों गायब है तो आप कुछ नहीं कर पा-, पाते हैं, यानी कि आप जो है वैल्यूएबल नहीं रह पाते हैं, आप मूल्यवान नहीं हो पाते हैं। तो आपको मूल्यवान ये सब चीज़ आपको बनाता है। देखिए पीपल आर ह्यूमन रिसोर्सेज, तो वो तो है ही। Education and health help in making people a valuable resource. तो कहने का अर्थ क्या है, एजुकेशन और हेल्थ जो है क्या करता है, इंसान को वैल्यूएबल बनाता है। एक तो एजुकेशन, दूसरा हेल्थ और तीसरा आप लगा दीजिए टेक्नोलॉजी, ठीक है। ये अगर तीनों है, इसमें दो दिया है, आप तीनों का अगर यूज करते हैं तो आप क्या करते हैं, आप मूल्यवान हो जाते हैं, ठीक है। Improving the quality of people's skill so that they are able to create more resources is known as human resource development. कहने का अर्थ क्या है, अगर इंसान क्या करता है कि अपने क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, अपने स्किल को इम्प्रूव करता है, तो क्या करता है, रिसोर्सेज को बहुत अच्छे तरह से क्या होता है कि जान पाता है और उसका यूज कर पाता है, और मानव संसाधन क्या है, एक विकास की तरफ बढ़ पाता है। कहने का अर्थ क्या है, सामाजिक विकास के लिए या आर्थिक विकास के लिए आपको क्या चाहिए, तो आपको स्किल डेवलप होना चाहिए। और दूसरा क्या है, आपका शिक्षा भी होना चाहिए। तीसरा क्या है, आपको टेक्नोलॉजी भी आनी चाहिए। अब चलिए आगे देखते हैं, कंजर्विंग रिसोर्सेज। कहने का अर्थ क्या है कि हम रिसोर्सेज का यानी कि संसाधन का हम कंजर्विंग कैसे करेंगे, यानी कि संरक्षण संसाधन का हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं रिड्यूस कंजप्शन, यानी कि हम क्या करते हैं, कम से कम जो है उपभोग करके हम क्या करते हैं कि हम रिसोर्सेज को क्या करते हैं, हम संरक्षित करते हैं। कैसे, जैसे मान लेते हैं कम उपभोग, लिखिए कम उपभोग करके, उपभोग करके, ठीक है। तो कम उपभोग करके, जैसे मान लेते हैं कि कोई भी चीज़ है आप यूज कर रहे हैं, अगर आपको आपका मानते हैं कि 10% में आपका काम चल जाता है, आप क्या करते हैं 100% उसको यूज कर लेते हैं, तो क्या होगा, आप यूज कर लिए तो वो तो बर्बाद हो जाएगा, लेकिन आने वाली पीढ़ी को यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। सतत पोषणीय विकास करने के लिए क्या है कि किसी भी चीज़ का यूज जो है अपने मात्रा से कीजिए। जैसे वाटर को ही लीजिए, पानी को अगर हम अधिक क्या करते हैं, मिसयूज करते हैं, तो वो क्या होगा, भावी पीढ़ी के लिए नहीं बचेगा। इसलिए उसका उपभोग जो है कम से कम हो सके, जितना हमको आवश्यकता है उतना ही। जैसे स्नान करना है तो मान लेते हैं कि दो एक बाल्टी पानी से, यानी कि एक बाल्टी पानी मान लेते हैं कि 20 लीटर, 20 लीटर से काम चल जाता है। आप क्या करते हैं कि क्या करते हैं कि मतलब एक बाल्टी के जगह पर 5 बाल्टी जो है स्नान करते हैं, तो आप कितना खर्च कर रहे हैं, यानी कि 100 लीटर आप क्या है आप खर्च कर रहे हैं, तो ये आपका बेकार जा रहा है। तो आपको अगर बचाना है तो मान लेते हैं 20 लीटर यूज किए तो 80 लीटर पानी तो आपका ऐसे बच गया। अब देखिए रिसाइकलिंग ऑफ गुड्स, रिसाइकलिंग मतलब पुनः चक्रण करके, किसका, वस्तुओं का पुनः चक्रण करके, ठीक है। पहले पहले घर की लेडीज जो है, अब देखते थे कि जो हम लोग बिछावन या हम लोगों का जो भी कपड़ा, यानी कि जो भी शर्ट हो या किसी भी तरह का कपड़ा हो, वो बेकार जाता था, तो उसको क्या करते थे कि सिल करके फिर से यूज उसको किया जाता था। जैसे बेडशीट के नीचे डाल दिया और ठीक है, बहुत अच्छा जो है उसका सिलाई करके हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो कहने का अर्थ है कि ऐसा नहीं करना है कि हम क्या करें, किसी भी वस्तु को जो है बेकार वेस्ट हम कर दें, उसका क्या करना चाहिए, पुनश्चक्रण उसका होना चाहिए। जैसे मान लेते हैं कि बहुत सारा ऐसा वस्तु है जिसको हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं, उसी को अगर हम अच्छे से संरक्षित करके रखें और मशीन के द्वारा जो है उसको पुनः चक्रित किया जाता है, ठीक है, उसका रिसाइकलिंग किया जाता है। फिर देखिए रीयूज ऑफ गुड्स, यानी कि वस्तु को क्या करना है फिर से, जैसे मोबाइल का हम उदाहरण ले रहे हैं, मोबाइल, तो मोबाइल जैसे मान लेते हैं घर में 5 मेंबर है, किसी फैम-, फैमिली में, आ, मानते हैं कि किसी फैमिली में 5 मेंबर है, ठीक है, 5 मेंबर है, तो देखिएगा पा-, 5 से ज़्यादा मोबाइल होगा, 5 से ज़्यादा मोबाइल होगा। अगर उसका मोबाइल थोड़ा भी ख़राब हो जाता है तो क्या करता है, ख़राब हुआ तो थोड़ा बनने वाला है, थोड़ा बहुत है तो चल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा भी अधिक अगर हो गया, मान लेते हैं कि आप 500 रुपया लगने वाला है, 13,000 का मोबाइल है या 12,000 का मोबाइल है, आपको प-, लगने वाला है 500 रुपया, तो वो क्या करेगा, सोचेगा कि चलिए 500 रुपया तक तो लगा देंगे, लेकिन उसमें अगर 1000 रुपया का खर्च आ रहा है तो वो क्या करेगा, उसको फेंक देता है, बर्बाद कर देता है। तो वो आज ई वेस्ट के रूप में देखिए, इलेक्ट्रॉनिक जितने भी मशीनरी सामान है वो सब क्या है, आज बहुत बड़ा समस्या बन चुका है पूरे वर्ल्ड के सामने। तो कहने का अर्थ क्या है कि आप अगर तेरह हज़ार का मोबाइल है या बारह हज़ार का मोबाइल है तो आप क्या कीजिए, हज़ार रुपया लगा दीजिए, फिर से हज़ार रुपया लगा दीजिएगा तो इसका यूज हो पाएगा। यूज होने से क्या होगा कि रीयूज हो जाएगा और दूसरा क्या होगा, वेस्टेज नहीं जाएगा। और ई वेस्ट जो देख रहे हैं जो पूरे विश्व के सामने संकट आ खड़ा है वो नहीं होगा। अब देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत पोषणीय विकास, ये किसको कहते हैं? सतत पोषणीय, पोषणीय विकास। तो सतत पोषणीय विकास हम किसको कहेंगे? जैसे मान लेते हैं आज फ्यूचर में हम फिर से हम वाटर का, हम पानी का उदाहरण लेते हैं। हम प्रेजेंट में देखते क्या है, प्रेजेंट में हम पानी का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। अगर पानी नहीं बचा, जैसे ग्राउंड वाटर जो है वो बहुत नीचे चला गया या मेरे पहुंच से ही बाहर है ग्राउंड वाटर, वहाँ पे जहाँ पे हम लोग जो है मान लेते हैं कि सौ फीट, डेढ़ सौ फीट या दो सौ फीट हम लोग कल को क्या करते हैं, हलाते हैं या अंदर क्या करते हैं कि सौ फीट पर पानी आ रहा है या दो सौ फीट पर पानी आ रहा है। अब पता चला कि पाँच सौ फीट से इधर पानी आ ही नहीं रहा है। तो भावी पीढ़ी को यानी कि फ्यूचर में जो भी जनरेशन आएगा, हम लोगों के बाद जो जनरेशन आएगा फ्यूचर में, भविष्य में, तो उसको क्या है, पानी का दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, आज देख रहे हैं कि पानी का बहुत बड़ा समस्या जो है आप लोग देख रहे हैं, तो आंखों के सामने जो है बहुत सारा समस्याएं पानी से दिखाई दे रहा है। तो कहने का अर्थ क्या है कि इसका प्रेजेंट में ऐसा यूज होना चाहिए जो फ्यूचर के लिए भी बचे, उसको हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहेंगे। ठीक है, केयरफुल यूज ऑफ रिसोर्सेज, क्या करना है, रिसोर्सेज को सावधानी पूर्वक यूज करना है, so that the needs of not only the present generation but future generation are also fulfilled. हमको इतना ही यूज करना है जिससे हमारा काम चल जाए, तो उससे क्या होगा कि फ्यूचर में जो जनरेशन होगा उसको फुलफिल्ड हम कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि हम इतना ज़्यादा ना हम यूज कर जाए कि फ्यूचर में कुछ बचे ही ना। ठीक है, हम लोग जैसे मान लेते हैं सॉइल नहीं, देखिए हम लोग क्रॉपिंग कर रहे हैं, आज इतना ज़्यादा जो है फर्टिलाइजर का, पेस्टिसाइड का यूज होता है, जिससे क्या है मृदा यानी कि सॉइल पूरी तरह से क्या है, एक तरह से समझिए कि माने बर्बाद हो गया है, बिल्कुल विषाक्त हो गया। जो भी हम लोग भोजन करते हैं तो हम लोग क्या है, हम लोग टॉक्सिक सब्सटेंस उसके साथ ले रहे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा जहरीला चीज़ भी हम लोग उसके साथ ले रहे हैं। तो समझ में आया सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है। अब देखिए some principle of sustainable development, तो सस्टेनेबल यानी कि सतत पोषणीय विकास का कुछ प्रिंसिपल है, उसको देखिए, कुछ रूल्स है। तो क्या कैसे हम कर पाएंगे sustainable development? Respect and care for all forms, यानी कि जितने भी जीवन के रूप है उसके प्रति हमको क्या कृतज्ञता यानी कि हमको रिस्पेक्ट जो है, रिस्पेक्ट यानी कि हमको आदर पूर्वक रहना होगा, आदर देना होगा। Improve the quality of human life, human life में क्या है, मानव जीवन में क्या है, यानी कि गुणवत्ता जो है, गुणवत्ता को बढ़ाना होगा जिससे मानव जीवन क्या है अच्छा से रह पाए। ठीक है, conserve the earth's vitality and diversity, यानी कि जीव एवं जैव विविधता को क्या क्या करना है कि आपको बिल्कुल कंजर्व करके रखना है, ठीक है। अच्छा, minimise the depletion of natural resources, कहने का अर्थ क्या है, कम से कम डिप्लेट करना है। डिप्लेशन मतलब क्षरण करना है, बर्बाद करना है, बहुत ही कम मात्रा में यूज कीजिएगा तब तब तो बर्बाद नहीं होगा। नेचुरल रिसोर्सेज का क्या करना है, बहुत ही कम क्या करना है, क्षरण करना है, कम जो है उसको खर्च करना है, कम बर्बाद करना है, ठीक है। Change change personal attitudes and practices toward the environment, यानी कि इन्वायरमेंट के तरफ हम लोगों का एटीट्यूड्स क्या है, हमेशा हैबिट में हमको लाना होगा, प्रैक्टिस में लाना होगा। उसके प्रति क्या है, आदर भाव, सजगता, ये सब आपको इन्वायरमेंट के प्रति रखना होगा, तब जाकर के sustainable development हो सकेगा। Enable communities to care for their own environment, कहने का अर्थ क्या है, आपका जो भी समुदाय है उसको क्या है, इन्वायरमेंट के प्रति क्या है, केयर रखना होगा, केयरफुल होना होगा, ठीक है, जिससे क्या होगा, आने वाली पीढ़ी को हम बहुत कुछ दे पाएंगे, नहीं तो पूरे प्राकृतिक संपदा जो है हम लोग समाप्त कर जाएंगे अगर उसका मिसयूज करते हैं तो। फिर देखिए हमारा ड्यूटी क्या होना चाहिए, आवर ड्यूटी यानी कि हमारा कर्तव्य क्या होना चाहिए, use of renewable resources are sustainable. कहने का अर्थ क्या है, जैसे मान लेते हैं कि हम लैंड का करते हैं, कीटनाशक दवा का यूज करते हैं, ठीक है, जिससे क्या है कि पूरी तरह से उसकी उर्वरता जो है धीरे धीरे नष्ट होती जा रही है, या हम लोग पानी का इतना दोहन करते हैं कि क्या है, ग्राउंड वाटर का लेवल जो है बहुत नीचे चला गया है, जिससे क्या होगा, sustainable development हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है। इसलिए आपको क्या है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज को यानी कि नवीकरणीय sansadhan को बहुत ही बारीकी से यूज करना होगा, बहुत ही बेहतरीन तरीके से यूज करना होगा, ठीक है। दूसरा, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज को भी, जैसे मान लेते हैं कि हम मानते हैं कि जैसे पेट्रोलियम या नेचुरल गैस हुआ या कोयला हुआ, उसका भी उपयोग इतना ना जल्दी जल्दी कर जाए या इतना तेजी से कर जाए, बर्बाद कर दे कि आने वाले समय में उसको तो बनने में जो है हजारों लाखों साल लगता है, तो उसके प्रति भी हमको क्या होगा, सजगता रखना होगा, और रिन्यूएबल के प्रति तो रखना ही है। कंजर्वेशन ऑफ डाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता के प्रति क्या करना पड़ेगा, जैव विविधता को संरक्षित आपको रखना पड़ेगा, बिल्कुल। नेचुरल इन्वायरमेंटल सिस्टम, नेचुरल मतलब क्या है कि प्राकृतिक जो है, प्राकृतिक इन्वायरमेंट को क्या है, आपको नष्ट करने से बचाना होगा। एक ऐसा सिस्टम बनाना है जिससे क्या है, नेचुरल इन्वायरमेंटल सिस्टम जो है नष्ट ना हो। ठीक है, अभी डिस्कस किए हैं, आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। यदि प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। Thank you.